नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव Sanskrit की इस कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व कक्षाओं में हमने प्रत्यभिज्ञानम अर्थात पहचान, छुपे हुए पहचान के विषय में आपको संक्षिप्त रूप में बताया था और साथ ही साथ छात्रों हमने ये भी बताया था कि यह कथा महाभारत से ली गई है और इसको लिखने वाले Sanskrit के प्रसिद्ध कवि और लेखक कवि भास जी हैं, जिन्होंने पंचरात्रम नामक नाटक से ये कथा को संपादित किया है। छात्रों, यह कथा महाभारत से ली गई है और उस समय की है जिस समय पांडवों को बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास दिया गया था। तो ये उसी अज्ञातवास के समय जब पांडव लोग वेश बदलकर छद्म वेश में कहीं भी रह रहे थे तो उस समय का वर्णन है। छात्रों, इस अध्याय में बताया गया है कि महाराजा विराट के नगर में पांचों पांडव अलग-अलग रूप से रह रहे थे और वहां पर एक बार क्या हुआ कि कौरवों की सेना के गायों को पांडव सॉरी कौरवों की सेना के गायों को चुराकर ले आए थे। तो महाराजा विराट के साथ कौरवों का घमासान युद्ध होता है और उस युद्ध में अभिमन्यु पकड़ा जाता है निःशस्त्र। जब हो जाता है भीम तो वो अभिमन्यु धोखे से पकड़ा जाता है। उसी समय का यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो आइए देखते हैं छात्रों, क्लास नाइन Sanskrit सप्तमा पाठा प्रत्यभिज्ञानम का पंचमा भाग। प्रस्तुत पाठ में गद्यांश का Hindi भाषा में अर्थ और संधि विच्छेद पर प्रकाश डाला है। यह गद्यांश अभिमन्यु से लेकर परिरक्षिता तक है। देखिए छात्रों, अभिमन्यु यद हम अनुग्रहाय, यद यहाँ पर संधि हो रही है, यद्य यानी यदि प्लस अहम प्लस अनुग्रह। तो अभिमन्यु क्या कह रहा है, यदि मैं अनुग्रह करूं तो, अनुग्रह करूं यानी अगर मैं वाद विवाद करूं तो, क्योंकि छात्रों यहाँ पर क्या है, अभिमन्यु को पकड़ के लाए और उससे क्या कहा जा रहा है, प्रणाम करने के लिए महाराज को, परंतु महाराज को प्रणाम करने से मुकर रहा है अभिमन्यु और कह रहा है कि आपके द्वारा क्रोधित होने पर भी मैं प्रसन्न होता हूँ, तुम्हारी निंदा से क्रोधित नहीं होता हूँ, तुम बुराई करोगे तो भी मैं क्रोधित नहीं होता हूँ, ऐसा राजा ने उसको कहा। क्या कहकर मैं तुम्हें अपराध मुक्त ठहरते हो या जाते हो? तो अभिमन्यु जवाब दे रहा है कि यदि मैं अनुग्रह करूं तो पादियो पादियो समुदाचारः क्रियताम निग्रहोचित, निग्रहोचित में संधि है निग्रह प्लस उचित, बहुभ्यामाहृत भीम बहुभ्यामेव नेष्यति। तो क्या बोल रहा है छात्रों, पाद्यो समुदाचारः क्रियताम निग्रहोचितः, निग्रहोचितः में संधि है निग्रह प्लस उचितः, और बहुभ्यामा हृतम में भी संधि है बहुभ्याम प्लस आहृतम, भीमा बहुभ्यामेव, यहाँ पे भी संधि हो रही है बहुभ्याम प्लस एव नेष्यति। छात्रों ये श्लोक है, इसका हमको सरलार्थ करने के लिए अन्वय को देखना पड़ेगा और अन्वय इस प्रकार है कि कर्ता कर्म क्रिया और उनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना ही अन्वय कहलाता है। तो आइए श्लोक का अन्वय देखिए छात्रों। अन्वय है पाद्यो निग्रहोचित समुदाचारः क्रियताम बहुभ्याम आहृताम माम भीमा बहुभ्याम एव नेष्यति। तो यहाँ पर समुदाचार का मतलब है शिष्ट व्यवहार, अच्छा व्यवहार, और निग्रहोचित का मतलब है उचित दंड, दंडा यानी पनिशमेंट, अपराध, जो भी सजा है, जो मैंने अपराध किया है उसका मुझे उचित दंड दीजिए, यही क्या कहलाता है, शिष्टाचार कहलाता है। तो छात्रों ये कौन कह रहा है, अभिमन्यु कह रहा है, किसको, महाराजा को। तो देखिए आगे क्या बोलता है अभिमन्यु, अनुग्रह यानी कृपा के योग। तो अभिमन्यु कह रहा है कि पाद्यो समुदाचार क्रियताम निग्रहोचित बहुभ्यामाहृत भीमा बहुभ्यामेव नेष्यति। अर्थात वो क्या बोल रहा है कि पाद्यो यानी पैरों के द्वारा या पैरों से, निग्रहोचित यानी उचित दंड, समुदाचार यानी शिष्ट व्यवहार है। तो जो शिष्ट व्यवहार है, पैरों से उचित दंड शिष्टाचार है, वही दिया जाए।
ठीक है, बहुभ्याम आहृताम माम यानी मुझे बाहुओं से पकड़े, माम यानी मुझे, बाहुभ्याम आहृताम यानी बाहुओं से पकड़कर मुझे भीम जो है अपनी बाहुओं से ही लेकर आए हैं। तो उसने क्या कहा कि जो मैं कृपा के योग्य हूँ तो पैरों से उचित दंड शिष्टाचार किया जाए, क्योंकि कृष्ण अरे सॉरी भीम जो है वो मुझे बाहुओं से पकड़े हुए मुझको बाहुओं से ही लेकर जाएगा, ऐसा वह कहता है। तथा प्रविश्यते प्रविशति उत्तर रहा, ततः प्रविशति उत्तरः, अर्थात तथा यानी तभी या उसके बाद, प्रविशति उत्तरा संधि हो रही है प्रविशति प्लस उत्तरा, प्रविशति का अर्थ है प्रवेश करता है, उत्तरा वो महाराज के बेटे का यानी राजकुमार का नाम था। कौन महाराज? महाराजा विराट। तो महाराजा विराट का बेटा उत्तर तभी उसी समय प्रवेश करता है जब अभिमन्यु राजा से बहस कर रहा है। उत्तर कहता है, उत्तरा तात अभिवादये, तात यानी पिताजी, अभिवादे यानी अभिवादन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। राजा आयुष्मान भव पुत्र, पूजिता कृत कर्माणो कृत कर्माणो योध पुरुषाः। तब उसने क्या कहा राजा ने कि आयुष्मान भव पुत्र, जब कोई हमको प्रणाम करता है तो हम लोग उसको आशीर्वाद देते हैं ना, तो राजा ने भी उसको आशीर्वाद दिया, आयुष्मान भव पुत्र, पूजिता कृत कर्माणो योध पुरुषाः, यानी पूजिता यानी पूजित होते हैं या पूजा के योग्य होते हैं, कृत कर्माणो यानी कर्म करने वाले, योध पुरुषाः यानी योध योद्धा पुरुष, यानी जो लड़ाई में जाते हैं उनको योद्ध पुरुष कहते हैं। तो उसने क्या कहा राजा ने, चिरंजीवी हो पुत्र, कर्म करने वाले योद्धा पूजित होते हैं, यानी जिन्होंने काम किया है युद्ध में वो पूजा के योग्य है। तो उत्तरा कहता है पूज्यतमस्य क्रेताम पूजा, पूज्यतमस्य यानी किसी को दिखाते हुए कहता है कि पूज्यतमस्य क्रेताम पूजा, यानी पूज्यतमस में संधि हो रही है पूज्यतम प्लस अस्य, तो वो क्या कह रहा है पूज्यतम प्लस अस्य में पूज्यतम यानी पूजनीय और अस्य यानी इसकी, क्रियताम यानी की जाए या किया कीजिए, पूजा यानी पूजा आराधना। तो उत्तर ने कहा किसी की तरफ हाथ दिखाते हुए कि इस पूजनीय की पूजा की जाए।
तो राजा कहता है, पुत्र कस्मई। राजा ने कहा, पुत्र कस्मई यानी पुत्र किसके लिए या किस लिए? तो उत्तर कहता है, यह अत्र भौते धनंजयाय। यह अत्र भौते में संधि हो रही है, ई प्लस अत्र भौते। तो ई यानी यहाँ, अत्र भौते यानी भौते यानी आप या आदरणीय, ई प्लस अत्र यानी यहाँ। धनंजय यानी धनंजय के लिए। धनंजय किसे बोला गया? अर्जुन को। तो यहाँ आदरणीय धनंजय के लिए यहाँ पर आदरणीय है, इन्हीं की पूजा की जाए। तो राजा को आश्चर्य होता है क्योंकि युद्ध में तो कौन गया था? उत्तर गया था। यहाँ अर्जुन तो कोई नहीं है क्योंकि सब तो वेश के रूप में छुपे हुए हैं। तब राजा कहता है, कथम धनंजयति। धनंजयति में भी संधि हो रही है, धनंजयाय प्लस इति। तो कथम धनंजयायति, कथम यानी कैसे, धनंजय के लिए, धनंजयति यानी धनंजय के लिए। तो उत्तरा कहता है अत किम यानी और क्या। उत्तर में राजा राजा के कहता है और क्या, धनंजय के लिए ही पूजा कीजिए। क्या बोल रहा है उत्तर, देखिए। शमशानाद शमशानाद नुरादाय तूड़ी तूणीराक्षय साके नृपा भीष्मादयो भग्ना वयम च परिरक्षिताः। उसने क्या बोला? शमशानाद नुरादाय, संधि हो रही है, शमशानात प्लस धनु प्लस आदाय, यानी शमशानात से ये क्या किया, धनुष को लेकर आया। तूड़ी राक्षा छह साके, तूड़ी राक्षा से यानी कमान तीर वगैरह भी सब लेकर आया। नृपा यानी राजा, भीष्मादेव भग्नावयम, तो यहाँ पर भी संधि हो रही है, नृपा भीष्मादेव भग्नावयम में नृपाः प्लस भीष्मादया प्लस भग्नाः प्लस वयम। तो छात्रों ये श्लोक है और इसका अन्वय करना है। तो अन्वय करने के लिए वही बातों को ध्यान में रखना है कि कर्ता, कर्म, क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना। तो छात्रों अन्वय देखिए, शमशनात् तूणीर अक्षय साखे धनु आदाय भग्नाः नृपाः भीष्मादयो वयम च परिरक्षिताः। तो अभी इसका अर्थ देखिए छात्रों, क्या कह रहा है, शमशानात यानी शमशान से, तूड़ीर यानी तरकस, अक्षय साके यानी अक्षय बाणों को, धनु यानी धनुष, आदाय यानी लेकर, भग्नाः नृपाः यानी घायल लेकर, घायल राजा को, भीष्मादियो यानी भीष्मादि राजा जो भी वहां पर आए थे सबको इसने घायल कर दिया।
वयम च च यानी और, वयम यानी हम लोग, परिरक्षिता यानी रक्षा किए गए। तो उसने क्या बोला उत्तर ने कि शमशान से ये तरकस अक्षय बाणों वाला धनुष लेकर आए और घायल राजा भीष्मादि सबको करके हम सबों की रक्षा की, ऐसा इसने उत्तर ने बताया। तो छात्रों, ये गद्यांश और पद्यांश आपको कैसा लगा आप जरूर बताइएगा। और इसमें जरा भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।